दोस्तों नमस्कार। अगर आपकी dd free dish के ऊपर कम चैनल आते हैं या आप पूरे चैनल नहीं देख पाते हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है। आप हमारे साथ बने रहें, मैं आपको इसका पूरा पूरा सोल्यूशन बताऊंगा। इस वीडियो में हम दोस्तों आपको टोटल सात पॉइंट बताने वाले हैं, जो कि दोस्तों ये हमारे जो free dish के ऊपर कम चैनल आते हैं, इसके लिए दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर दोस्तों आपने इन सातों पॉइंटों को ठीक से अच्छी तरह से समझ लिया, जान लिया, तो दोस्तों इस बात की आपको 100% गारंटी है कि आपके सारे चैनल आपके बॉक्स में आ जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक एक करके सारे पॉइंट बताता हूँ कौन कौन से आपके पॉइंट को ध्यान में रखना है, किन किन कारणों के कारण हमारे बॉक्स के में नए चैनल नहीं आ पाते हैं या हमारे पूरे चैनल बॉक्स के अंदर नहीं आ पाते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो आज की स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि हमारा जो बॉक्स होता है, बॉक्स में अगर कम चैनल आते हैं तो उसका सबसे पहले का जो कारण होता है वो है दोस्तों हमारे बॉक्स में पुराने चैनलों का भरा होना। होता क्या है दोस्तों, जब भी नई अपडेट आती है या हमें मालूम पड़ता है कि बॉक्स में कुछ नए चैनल आए हैं, तो हम फ्रेंड्स बॉक्स को स्कैन कर देते हैं और बार बार स्कैन करने से दोस्तों आपके बॉक्स में ये सारे चैनल स्टोर होते रहते हैं और एक समय ऐसा आता है कि आपके बॉक्स की मेमोरी फुल हो जाती है और उसमें पूरे चैनल नहीं आ पाते हैं। इस कारण दोस्तों आपके बॉक्स के ऊपर पूरे चैनल स्कैन नहीं हो पाते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको सारे चैनल जो हैं आपके पुराने, उनको आपको डिलीट करना होगा। डिलीट करने के लिए दोस्तों आपको मेन मेनू में जाना होगा। मेनू में फ्रेंड्स आप चौथे नंबर पे आएंगे, जहाँ पे लिखा हुआ है आपका एडिट प्रोग्राम, और यहाँ पे आके दोस्तों आपको ओके कर देना है। अब फ्रेंड्स आपके सामने इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी। आपको सबसे यहाँ पे आना है डिलीट ऑल प्रोग्राम पे और यहाँ पे आके आपको ओके कर देना है। अब फ्रेंड्स आप फिर से ओके को प्रेस करेंगे, अब आप देखेंगे कि आपकी टीवी के ऊपर यहाँ पे नो टीवी प्रोग्राम लिख के आने लगा है। अब फ्रेंड्स आपको फिर से जो है बैक होना है और आपको आना है रेडियो चैनल लिस्ट पे। यहाँ पे दोस्तों हम ओके कर देंगे तो आप देखेंगे कि आपके सामने यहाँ पे ढेर सारे रेडियो चैनल आ जाएंगे। इनको भी दोस्तों आपको हटाना है। हटाने के लिए आपको फिर से जो है मेन मेनू में जाना है और उसके बाद फिर से आपको एडिट प्रोग्राम पे जाना है और फिर से आपको डिलीट ऑल प्रोग्राम सेलेक्ट करके सारे चैनलों को आपको डिलीट कर देना है। तो इस तरह दोस्तों देखेंगे कि आपके सारे चैनल डिलीट हो गए और यहाँ पे आपका जो है नो रेडियो प्रोग्राम लिख के आने लगा। अब फ्रेंड्स आपको फिर से मेन मेनू में आना है और आपको सबसे ऊपर आना है चैनल लिस्ट के ऊपर, टीवी चैनल लिस्ट के ऊपर, और टीवी चैनल लिस्ट के ऊपर आके दोस्तों आपको एक बार ओके कर देना है। अगर फ्रेंड्स आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको चैनल देखने को बॉक्स के अंदर नहीं मिलेंगे। अब चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं दूसरे कारण की तरफ, जिसके कारण से फ्रेंड्स हमारे बॉक्स में चैनल कम आते हैं या नहीं आ पाते हैं। तो दोस्तों हमारा दूसरा कारण है कि फ्रीक्वेंसी का स्कैन ना होना। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम जब भी बॉक्स को स्कैन करते हैं तो हमारा बॉक्स जो स्कैनिंग मोड में आ जाता है और पूरा स्कैन हो जाता है शुरू से लगा के लास्ट तक। लेकिन फ्रेंड्स हम देखेंगे कि हमें यहाँ पे कोई भी चैनल नहीं मिलता है। हमारा जो बॉक्स है वो dd free dish की फ्रीक्वेंसी को ऑटो स्कैन नहीं कर पाता है, इसलिए फ्रेंड्स हमें बॉक्स के अंदर चैनल नहीं दिखाई पड़ते हैं। अब चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं तीसरे कारण की तरफ। तीसरा कारण है हमारा दोस्तों डिस्क का अलाइनमेंट ठीक से ना होना और डिस्क का स्क्यू एंगल जो होता है वो सही ना होना।
अगर फ्रेंड्स आपकी डिश प्रॉपर तरीके से सेट नहीं है, आपकी डिश के ऊपर कम सिग्नल आते हैं, तो दोस्तों इस कंडीशन में आपको कम चैनल की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। इसके लिए दोस्तों आपको डिश को अच्छी तरह से सेट करना होगा, जिससे कि आपकी डिश के ऊपर अधिक से अधिक सिग्नल आए। इसके बाद फ्रेंड्स आपको एल का स्क्यू एंगल भी देखना होगा कि हमारा एल का स्क्यू एंगल सही है कि नहीं है। स्क्यू एंगल दोस्तों अलग अलग जगह का अलग अलग होता है, इसलिए फ्रेंड्स आप जब भी स्क्यू एंगल सेट करें तो आप अपने यहाँ के हिसाब से स्क्यू एंगल को सेट करें। इसके बाद दोस्तों हमारा चौथा कारण आता है कम चैनल आने का, वो है दोस्तों हमारी एल फ्रेंड्स आपको चाहिए कि आप हमेशा अच्छी क्वालिटी अच्छी क्वालिटी की एल इस्तेमाल करें, आप लोकल एल इस्तेमाल ना करें। लोकल एल में फ्रेंड्स आपको सिग्नल कम मिलता है, जिसके कारण दोस्तों आपके पूरे चैनल नहीं आ पाते हैं। इसलिए फ्रेंड्स आप कोशिश करें कि आप अच्छी क्वालिटी की एल लगाएँ। इसके बाद दोस्तों कम चैनल आने का अगला कारण है, वह है दोस्तों डिस्क का हमारा सीधा न लगा होना। दोस्तों जो हमारा मास्ट होता है यह हमेशा 90 डिग्री पे होना चाहिए। अगर फ्रेंड्स ये आपने टेढ़ा लगा रखा है तो दोस्तों आप कितना भी कोशिश करें इसको एंगल में लाने की, आपका स्क्यू एंगल ठीक से सेट नहीं होगा, जिसके कारण फ्रेंड्स आपके बॉक्स के ऊपर कम चैनल प्राप्त होंगे। इसके बाद आता है फ्रेंड्स अगला कारण, जो कि फ्रेंड्स एल एम आर्म का ठीक से सेट ना होना। दोस्तों होता क्या है कि एल एम आर्म हमारी बाहर रहती है, इसके ऊपर एल फिक्स रहती है। कभी कभी दोस्तों बंदर आ जाते हैं और हमारे एल के ऊपर झूला झूल जाते हैं, जिसके कारण फ्रेंड्स इसकी एल की और रिफ्लेक्टर की फोकस दूरी जो है डिस्टर्ब हो जाती है और दोस्तों हमें सिग्नल देखने को नहीं मिलता है। अगला दोस्तों कारण है हमारा डिस्क का टेढ़ा मेढ़ा होना। दोस्तों अगर आपकी डिस्क टेढ़ी मेढ़ी है, डिस्क का रिफ्लेक्टर सही नहीं है, तो इस दोस्तों इस कंडीशन में भी आपको यहाँ पे कम सिग्नल देखने को मिलेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स सात नंबर में आता है हमारा बॉक्स पर हम। दोस्तों बॉक्स की वजह से भी कभी कभी हमें बॉक्स के अंदर भी दिक्कत आ जाती है, जिसके कारण हमारे सिग्नल कम आते हैं और हमें चैनल कम देखने को मिलते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आता है हमारा सबसे लास्ट और अंतिम, वो है दोस्तों हमारा कनेक्टर का ठीक से लगा ना होना या बीच में हमें जॉइंटर डालना होगा। दोस्तों अगर आप कनेक्टर ठीक से नहीं लगाते हैं या जॉइंटर डालते हैं, अगर आपसे कनेक्टर या जॉइंटर ठीक से नहीं लगा हुआ है तो भी फ्रेंड्स आपका सिग्नल लॉस होता है और आपके सिग्नल टीवी के ऊपर कम देखने मिलते हैं, जिसके कारण फ्रेंड्स आपके चैनल कम आते हैं, आपके पूरे चैनल स्कैन नहीं हो पाते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।